क्वेश्चन नंबर 9 तक हो गया, अभी 10वां देखते हैं कैसे करना है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है और 3 मार्क्स के लिए एग्जाम में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इसको अच्छे से समझना आपके लिए ज़रूरी है। इसके अंदर कई कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल किया हुआ है, ठीक है। तो बहुत गौर से आपको देखना है और इसको समझना अच्छे से, ठीक है। तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि जो डिवाइड वाला पार्ट वाला रहेगा उसी को सॉल्व करना है, और जो मल्टीप्लाई वाला रहेगा यानी जो छोटा दिख रहा है वो पार्ट सॉल्व नहीं करना है कभी भी एग्जाम में। अगर बाहर का भी क्वेश्चन आएगा तो कुछ इस तरह से दिया रहेगा डिवाइड में प्लस वगैरह, प्लस माइनस वाला, वो पार्ट आपको हमेशा सॉल्व करना रहेगा। जो मल्टीप्लाई वाला रहेगा वो नहीं सॉल्व करना है, क्योंकि जब ये सॉल्व करते हैं तो ये आसानी से, ये जो मल्टीप्लाई वाला पार्ट है वो आसानी से मिल जाता है, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं ये वाला पार्ट। तो जैसे हम लोग लिख देते हैं यहाँ पे left hand side tan A one plus tan square whole square cot A one plus cot square A whole square, ठीक है। अब मुझे बताओ वन प्लस टेन ये कहीं दिख रहा है आपको, ये फॉर्मूले में कहीं दिख रहा है? तो आप बोले हाँ ये बरोबर यहाँ दिख रहा है। वन प्लस टेन स्क्वायर किसके बराबर होता है? तो आप बोले सेक के स्क्वायर बराबर होता है। और इसी तरह वन प्लस कॉट स्क्वायर ये किसके बराबर होता है? तो आपने बोला वन प्लस कॉट जो होता है कॉसेक के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? कॉसेक के बराबर होता है। तो बस आप वो लिख लो। तो यहाँ पे लिख देना है, ऊपर जैसे वैसे लिख दो आप, और नीचे वाला जो पार्ट है वन प्लस टेन किसके बराबर होता है? सेक स्क्वायर के बराबर। तो हमने यहाँ लिख दिया सेक स्क्वायर। और यहाँ वन प्लस कॉट किसके बराबर होता है? कॉसेक के बराबर होता है। तो यहाँ पे लिख देंगे आप कॉसेक, पावर था पावर लगा दिए। अच्छा ये पावर टू पावर टू है, तो मैंने एक बात बताया था आपको, अगर ए लिखा हुआ है पावर टू है, इसका पावर टू है, तो जब ब्रैकेट ओपन करती है तो क्या होता है, पावर और पावर का आपस में मल्टीप्लाई होता है, तो क्या बन जाएगा, ए का पावर फोर, है ना। पावर है फिर उसके बाद ब्रैकेट के ऊपर पावर है, तो क्या ब्रैकेट ओपन होने के बाद क्या होता है, आपस में मल्टीप्लाई होता है, और मल्टीप्लाई होने के बाद क्या होता है, जो होता है, है ना, चार बन गया, ठीक है। तो यहां पे भी वैसे ही है, जब आप ब्रैकेट ओपन करोगे तो क्या हो जाएगा, सेक पावर फोर हो जाएगा, और यहां पे क्या हो जाएगा, कॉट ए कॉसेक जो हो जाएगा आपका पावर फोर। यहां पे भी पावर फोर हो गया और यहां पे भी पावर फोर हो गया। इतना क्लियर हो गया आपका, कैसे आया समझ में आया। अब मुझे बताओ टेन जो है, ये जो टेन वाला पार्ट है बच्चों, वो किसके बराबर होता है? तो आप बोले टेन जो होता है सर इसके बराबर होता है, टेन जो बराबर होता है हमारा, टेन थीटा बराबर होता है sine theta upon cos theta के। इसी तरह कॉट थीटा किसके बराबर होता है, cos theta upon sine theta के। तो हम लोग क्या करते हैं, इस टेन को चेंज करके और इस कॉट को चेंज करके क्या ला देते हैं, sine theta upon cos theta और cos theta upon sine theta. ये क्यों किया जाता है, देखो हमारा जो फाइनली जो आंसर आ रहा है साइन और कॉस आ रहा है ना, तो उसी हिसाब से अपने को चेंज करते रहने का है। यहाँ पे जो फाइनली जो भी आंसर आएगा उसी हिसाब से अपने को कन्वर्ट करने का है, ठीक है। इसीलिए हम लोग क्या किए, टेन को कन्वर्ट करके साइन और कॉस के हिसाब से चले गए। तो यहाँ पे टेन की जगह पे क्या लिखोगे आप, इस टेन की जगह पे आपको लिखना है sine theta upon cos theta, और इस कॉट की जगह पे क्या लिखना है आपको, cos theta upon sine theta. Clear, समझ में आया? तो बस लिख लो आप। तो यहाँ पे लिख दिया हमने sine theta sine A upon cos A one upon sec A power four plus cos A upon sine A one upon cosec A, cosec का पावर फोर। ये कितना आया, कहाँ से आया, आपको क्लियर हो गया? फिर से मैं बता देता हूँ, ठीक है। टेन की जगह हमने क्या लिख दिया, ये sine A upon cos A लिख दिया, और इस कॉट की जगह क्या लिख दिया हमने, इस कॉट की जगह ये लिख दिया cos A upon sine A, ठीक है। इतना सभी को समझ में आया कैसे करना है बच्चों, क्लियर? अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आप मुझे बताओ वन अपॉन सेक किसके बराबर होता है, वन अपॉन सेक किसके बराबर होता है, ढूंढो जरा फटाफट। वन अपॉन सेक किसके बराबर होता है भाई, कहाँ है, कहाँ है, ये है। वन अपॉन सेक किसके बराबर होता है, कॉस थीटा के बराबर होता है, ठीक है। तो हम लोग वन अपॉन सेक की जगह क्या लिख सकते हैं, कॉस लिख सकते हैं। एक बात क्लियर हो गया। फिर उसके बाद इसी तरह वन अपॉन कॉसेक किसके बराबर होता है, तो वन अपॉन कॉसेक कहाँ है भाई, तो वन अपॉन कॉसेक जो होता है वो किसके बराबर होता है, ये देखो ये वन अपॉन कॉसेक थीटा है, तो ये किसके बराबर है, साइन थीटा के। तो वन अपॉन कॉसेक थीटा की जगह क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा। तो बस ये और ये वाला दोनों फौरन चेंज कर दो। तो चेंज करोगे तो क्या लिखोगे, तो यहाँ पे जैसा है साइन वैसे ही लिखो, sine A upon cos A, और यहाँ पे सेक वन अपॉन सेक की जगह हमने लिख दिया, क्या लिख दिया, कॉस ए पावर फोर, है ना। वन अपॉन सेक की जगह क्या हो गया, कॉस हो गया। अब दूसरी तरफ जो है, जैसे मैंने बताया आपको, कॉस ए अपॉन क्या है, cos A upon sine A, one upon cos A क्या हो गया आपका, ये चेंज हो गया साइन पावर फोर ए। इतना क्लियर हो गया बच्चों, कहां से आया, कितना हो गया। अब देखो इसे पावर फोर है, यहाँ पे पावर एक है, ठीक है, यहाँ चार बार है, यहाँ पे तीन है, सॉरी यहाँ पे एक बार है। पावर फोर होने का मतलब कॉस कितनी बार है, चार बार, और ये एक बार है। यहाँ पे साइन कितनी बार है, पावर फोर मतलब चार बार, यहाँ पे साइन एक बार, तो कट जाएगा, कैंसिल कर दो।
तो आप करोगे कैंसिल तो ये कटा तो ये चार से कट के कितनी बार बचा, तीन बार, ये कटा तो चार से कितनी बार बचा, तीन बार, ठीक है। जो पार्ट बचा उसको आप लिख लो, तो हम लोग देखते हैं। तो यहां बचा sine A multiply cos power three A, और यहां पे बचा cos A multiply sine power three A. अब दोनों में देखो कॉमन क्या है, अगर मैं कॉमन देखता हूं तो मुझे क्या नजर आ रहा है वही बता दो फटाफट। यहां पे साइन एक बार है, यहां पे साइन है, ठीक है, यहां पे कॉस है। तो अगर मैं यहां से कॉमन निकालता हूं तो यहां से साइन देखो एक बार है कॉमन, तो साइन निकाल लो, तो यहां से साइन ए निकल गया हमारा कॉमन, ठीक है, साइन ए हमने निकाल लिया कॉमन, तो ये साइन बाहर निकल गया। दोनों तरफ देखो साइन कॉमन था ना, देखो यहां पे साइन था और यहां पे साइन कितना था, तीन बार, तीन बार था, तो एक बार बाहर निकला तो कितना बचा वहां पे, दो बार बच गया। और क्या कॉमन है दोनों में, देख सकते हैं आप, कॉस कॉमन है तो कॉस को भी बाहर निकाल लो आप, तो हमने कॉस को भी बाहर निकाल लिया, कॉस ए। तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, तो ब्रैकेट में बचेगा, यहां से देखो साइन निकाला तो यहां पे बचेगा, और कॉस, साइन कॉस दोनों निकाला, यहां से साइन निकल गया, ये वाला पार्ट निकला, बात समझना, ये साइन निकल गया और कॉस कितनी बार था, तीन बार, तो तीन में से एक बार निकल गया तो कितनी बार बचा, दो बार। सेकंड वाले ब्रैकेट में जब जाएंगे हम लोग तो वहां पे कितना है, साइन निकल गया और कॉस निकल गया तो क्या बचा, साइन तीन था तो साइन कितनी बार बचा, दो बार। तो यहां कॉस दो बार बचा पहले वाले हिस्से में से, और यहां से बचा, यहां से क्या निकला, साइन निकला, यहां से निकला कॉस, यहां से कॉस तीन बार था, एक बार और निकला, यहां से साइन तीन बार था, एक बार और निकला, तो यहां कॉस दो बार बचा, यहां पे साइन दो बार बचा। क्लियर हो गया। अब उसके आगे ध्यान देना तुम लोग। अब मुझे बताओ ये किसके बराबर होता है, अगर मैं बात करूं cos square plus sine square किसके बराबर होता है, तो आप बोलोगे कॉस स्क्वायर जो साइन स्क्वायर बराबर होता है, यहां पे दिख रहा है आपको फौरन, है ना, आपको यहां पे नजर आ रहा है कि वो किसके बराबर होता है, तो आपने बताया sine square plus cos square equal to one होता है। तो इसका मतलब इसके जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन लिख सकते हैं। तो बस भाई लिख दो वन। तो यहाँ क्या बचा, sine A multiply cos A, यहाँ वन है तो वन की कोई वैल्यू नहीं होती। तो फाइनली हमारा जो आंसर है साइन ए कॉस ए, यही फाइंड करना था। तो left hand side is equal to right hand side, ये आपका फाइनल आंसर आ गया। सबको समझ में आया कैसे करना है, ठीक है, क्लियर। तो कॉमन कैसे निकालना है वो भी मैं बता दिया, आप स्क्रीनशॉट ले लो, फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
इस क्वेश्चन में देखो ये भी काफी टफ क्वेश्चन है तीन मार्क्स के लिए बच्चों। सबसे पहले आपको लेफ्ट साइड लिखना है। लेफ्ट हैंड साइड में क्या लिखा हुआ है, सेक का जो पावर है चार ए वन माइनस साइन का power four A minus two tan का पावर टू ए, यानी इस पूरा सॉल्व करने के बाद क्या आना चाहिए हमारे पास वन, यानी पूरे को सॉल्व करना है, सॉल्व करने के बाद क्या बचना चाहिए, सिर्फ वन बचना चाहिए। ये पूरा सॉल्व करने के बाद देखो कैसे करेंगे सॉल्व। तो सबसे पहले मुझे बताओ कि ये जो दिख रहा है आपको सेक स्क्वायर दिख रहा है, है ना, सेक का पावर, सेक स्क्वायर नहीं, सेक का पावर फोर है और ये वन माइनस पावर फोर है, ठीक है। तो अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो ये ऐसा लिख दूँ और इसको आप ऐसा लिख सकते हो वन का पावर फोर साइन पावर फोर। अब इसको थोड़ा ध्यान देना, ये कैसे बना हुआ है मैं समझाता हूं, फिर इसके बाद आप आगे करना। देखो क्या है, अगर मैं इसको लिखूं ए स्क्वायर है ना, ए के पावर फोर और यहां पे लिखूं बी का पावर फोर, तो क्या इसको ऐसा नहीं लिख सकते? मैं एक बार समझाया था, क्वेश्चन कराया था आपको, बिल्कुल लिख सकते हैं ना। पावर फोर को हम लोग power two power two power two power two ऐसा करके लिख सकते हैं, क्वेश्चन पहले समझाया था आपको। सेम पैटर्न पे यहाँ पे भी ऐसे लिखते हैं तो क्या बन जाएगा, A minus B A plus B वाला फॉर्मूला बन जाएगा। ठीक वही पैटर्न यहाँ पे यूज करते हैं हम लोग। चलो यूज करते हैं हम लोग, कैसे करेंगे यहाँ पे, तो मैं लिख देता हूं सेक फोर ए वन का पावर टू पावर टू, फिर साइन पावर टू पावर टू, ये कुछ इस तरह से ब्रैकेट बनाओ आप, और उसके आगे minus two tan square A. इतना क्लियर हो गया। अब देखो ये मान के चलो ये पूरा पार्ट जो है, जैसे मैंने बताया था, ये पार्ट इसको मानो ए, ये वाला बी, ए स्क्वायर और ये वाला B square, A square B ठीक वैसी पैटर्न पे बना। तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर, अगर मैं इसको अलग से समझाऊं है ना, तो क्या होगा, आप यहां पे लिखोगे सेक फोर ए ये हो जाएगा आपका one square minus sine square A, फिर एक बार क्या होगा A square minus B square किसके बराबर होता है, स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, ये बराबर होता है, आपको सभी को मालूम है कि A square minus B square बराबर होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी के बराबर होता है, सबको मैं बता चुका हूं, ठीक है। सेम पैटर्न यहाँ पे भी इस्तेमाल करेंगे, एक बार वन माइनस साइन स्क्वायर हो जाएगा, दूसरी बार यहाँ पे हो जाएगा आपका वन प्लस साइन स्क्वायर, ठीक है। अब उसके बाद देखो ये हो गया आपका ब्रैकेट यहाँ पे close, minus two tan square A, ठीक है। अब मुझे बताओ वन माइनस साइन स्क्वायर किसके बराबर होता है, तो आप बोले कि वन माइनस साइन स्क्वायर जो होता है हमारा किसके बराबर होता है भाई, वन माइनस साइन स्क्वायर। तो साइन वाला पार्ट देखो यहाँ पे साइन वाला पार्ट है, है ना, कल भी मैं समझाया था आपको, है ना, इससे पहले भी मैंने आपको समझा दिया, आ, एक क्वेश्चन पहले कराया था। अभी फिर से देखो आप कि अगर मुझे साइन माइनस करना है तो ये क्या होता है, cos square theta one minus sine square theta, ये ऐसा बनता है। जब मैं साइन को इस तरफ लेके चले जाऊंगा, साइन को दूसरी तरफ लेके जाऊंगा तो क्या हो जाता है, कॉस यहाँ पे बच जाता है और one minus sine square theta के बराबर हो जाता है। इसका मतलब ये one minus sine square theta ये किसके बराबर होगा, कॉस थीटा के बराबर होगा। किसके बराबर होगा, कॉस थीटा के। यानी वन माइनस साइन थीटा की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, कॉस थीटा लिख सकता हूँ। कहाँ से आया, sine square theta plus cos square theta equal to one, इस फॉर्मूले से अपने को मिल गया, है ना, इससे पहले वाले भी क्वेश्चन में किए थे। तो ये हो गया आपका सेक पावर फोर ए मल्टीप्लाई, और इसके जगह पे क्या लिखना है आपको, मैंने बताया अभी कॉस स्क्वायर ए, यहाँ पे one plus sine square A minus two tan square A, ये हो गया क्लियर आपका, ठीक है, समझ में आया इतना। अब मुझे बताओ आगे सॉल्व करना वन लाना है, ठीक है। अब इनके अंदर कुछ कट हो रहा है, तो ये सेक स्क्वायर है, सेक का पावर फोर है और कॉस का पावर टू है, है ना, कॉस का पावर बच्चों कितना है, टू है। अच्छा ये कॉस किसके बराबर होता है, तो आप बोलोगे कॉस जो होता है सर हमारा जो है ना वो कॉस बराबर होता है, देख लो भाई वन अपॉन सेक के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, वन अपॉन सेक के बराबर होता है। इसका मतलब मैं इसके जगह पे, इसके जगह जगह पे क्या लिख सकता हूँ, वन अपॉन सेक लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ। तो बस वही करना है, यहाँ पे, यहाँ पे लिख दो। तो जैसे ही हम लोग लिखेंगे तो ये पूरा का पूरा सेक ऐसे ही रहेगा आपका, और यहाँ हो जाएगा one upon sec power two upon A, ये वाला पार्ट वैसे ही लिख दो आप, भाई तीन मार्क्स का क्वेश्चन है, इसलिए ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये टू टेन स्क्वायर है, तो अब क्या क्या कट रहा है वो काट दो, जो कट रहा है काटो इसमें। तो आपको नजर आया कि भाई ये दोनों जो है पावर टू था, ये पावर चार कट गया। जब कटा तो क्या बचा, ये दोनों हमने काट दिया, पावर फोर पावर टू, तो यहां से पावर फोर था कट गया, दो बार कटा तो कितना बचा, सिर्फ दो, ये चार बार था, ये दो बार था, इसका मतलब चार से कितनी बार बचा, यहाँ पे सिर्फ दो बार बचा। तो बस फाइनली यहाँ पे आपको लिखना है सेक पावर टू बचा, जो बचा हमने लिख दिया। अब यहाँ क्या बचा, वन प्लस साइन स्क्वायर ए बचा, और उसके आगे minus two tan square A बचा, ठीक है। इतना हो गया क्लियर आपका, इतना सॉल्व कर लिया। अब देखो कैसे करना है, अगर आगे मुझे सॉल्व करना है तो क्या आएगा। अगर मैं सेक को डिवाइड करता हूं बच्चों, अगर मैं सेक को डिवाइड करता हूं तो क्या बनता है, सॉरी अगर मैं सेक को लिखना चाहूं तो और क्या बन सकता है, सेक से वन अपॉन कॉस बनेगा, और साइन क्या है, वन अपॉन कॉसेक बन सकता है, ठीक है। तो एक काम करता हूं मैं, ये टेन है इसको मैं लिख सकता हूं सेक को वन अपॉन कॉस, तो यहां लिख दो वन अपॉन कॉस, और ये वैसे लिखो। और जो टेन है, टेन को आप क्या लिख सकते हो बच्चों, sine theta upon cos theta, sine square upon cos हो गया, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। अब दोनों जगह देखो बीच में कॉमन क्या दिख रहा है आपको, है ना, दोनों का बेस कॉमन है, नजर आ रहा है, यहां पे भी नीचे और यहां पे भी नीचे, दोनों तरफ क्या है, कॉस कॉमन है। तो यहां पे आपको क्या नजर आया कि यहां पे भी कॉस है नीचे की तरफ और यहां पे भी कॉस है, और जब हमको मालूम है कि बेस कॉमन होता है तो उसको एक बार लिखा जाता है, तो लिख दो। तो हमने एक बार लिख दिया। और ऊपर वाला पार्ट क्या करते हैं आप, प्लस है तो प्लस करोगे, माइनस है तो माइनस कर दोगे। तो यहां क्या था, one plus sine square A minus two sine square A, इतना क्लियर हो गया। अब देखो ये पूरा का पूरा sine square minus two sine square, तो साइन कितनी बार है, तो साइन आप बताएं कि यहां पे साइन तो दो बार है, दो में से एक बार गया तो कितना बचा, एक बार बचा, तो one minus sine square A.
ठीक है, दो बार में से गया तो एक बार बचा, ठीक है। अब मुझे बताओ वन माइनस साइन स्क्वायर किसके बराबर होता है, वन माइनस साइन स्क्वायर किसके बराबर होता है, फटाफट बताओ। तो वन माइनस साइन स्क्वायर बराबर होता है, आपको बता चुका हूँ, कॉस के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, कॉस के बराबर होता है। किस फॉर्मूले से मिला, इससे मिला था, ठीक है। देखो यहाँ पे है ना, वन माइनस साइन स्क्वायर किसके बराबर होता है, कॉस के बराबर होता है, यहाँ पे बताया था मैंने, ठीक है। तो बस वन माइनस साइन स्क्वायर की जगह आप क्या लिख लोगे, कॉस लिख लोगे, और नीचे कॉस, ऊपर भी कॉस नीचे भी कॉस, ऊपर और नीचे दोनों तरफ आ गया। अब क्या करो, बस डिवाइड करना है, कर लो डिवाइड भाई। आपने डिवाइड किया, दोनों कट हुआ और क्या आ गया आंसर आपका, वन आ गया। फाइनली आपको यही प्रूफ करना था, वन लाना था, वन आ गया। क्लियर, समझ में आया? फिर से मैं रिवाइज कर रहा हूँ, आप समझना इसको, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन था। सबसे पहले आपको लेफ्ट साइड लिखना है, लेफ्ट साइड लिखने के बाद इस तरह आपने लिख दिया। सेकेंड स्टेप क्या करना है आपको, वन माइनस साइन पावर फोर था, वन को भी पावर फोर लगा दो, वन को कितनी भी बार पावर लगाओ कोई फर्क तो पड़ने वाला नहीं, इसलिए पावर फोर लगा दिया। अब इस पावर फोर को हमने क्या लिखा, मैंने आपको बताया था, क्या बताया था कि अगर किसी हमारे पास इस तरह से अगर रहे, है ना, ए पावर टू पावर टू रहे, है ना, तो ए पावर फोर को हम लोग लिख सकते हैं ए पावर टू पावर टू, पावर के ऊपर पावर बना के लिख सकते हैं। बस वही चीज़ यहाँ पे किया था, पावर के ऊपर पावर बना के लिख दिया, ठीक है। अब ये कौन सा फॉर्मूला बन गया था, ये फॉर्मूला बन गया था A square minus B square वाला। तो ए स्क्वायर बी माइनस का फॉर्मूला जो बना था उसके हिसाब से हमने क्या किया, ए माइनस बी कर दिया और ये ए प्लस बी कर दिया, ठीक है। ये क्या कर दिया, ए माइनस बी और ये ए प्लस बी आ गया, ठीक है, उसके हिसाब से कर लिया। और वन माइनस साइन स्क्वायर किसके बराबर होता है, वन माइनस साइन स्क्वायर बराबर होता है कॉस थीटा के। कहाँ से आया, इस फॉर्मूले से बनाया, साइन को उधर लेके चले गया तो कॉस इधर बचा, तो वन माइनस साइन स्क्वायर, ठीक है। तो one minus sine square theta किसके बराबर होता है, कॉस के बराबर होता है। तो इसके जगह पे हमने क्या लिख दिया, ये लिख दिया, इतना क्लियर। उसके बाद बाकी सेम ऐसे लिखना है। फिर हमने क्या किया, ये कॉस जो होता है, कॉस किसके बराबर होता है, कॉस बराबर होता है वन अपॉन सेक के बराबर होता है। तो इस कॉस के जगह पे हमने क्या लिख दिया, इस कॉस की जगह पे हमने लिख दिया वन अपॉन सेक लिख दिया, इतना क्लियर। इसी तरह हमको मालूम है, है ना, जब ये दोनों को कैंसिल किया तो यहाँ पे क्या बचा आपको, ऊपर सिर्फ सेक बचा और यहाँ क्या बचा, वन प्लस साइन बचा और लास्ट में टेन बचा, ठीक है। उसके आगे फिर हम लोग सॉल्व करेंगे, सेक किसके बराबर होता है, तो सेक बताए कि आपने, सेक जो बराबर होता है किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉस के बराबर होता है, ठीक है। सेक किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉस के बराबर होता है। तो सेक की जगह पे हमने क्या लिख दिया, वन अपॉन कॉस, है ना, सेक की जगह पे क्या लिख दिया, वन अपॉन कॉस लिख दिया, ठीक है।
और फिर उसके बाद क्या किया, देखो यहाँ पे मैंने बताया कि दोनों का नीचे वाला पार्ट डेनोमीटर दोनों का सेम है, तो डेनोमीटर को कहाँ लिखा जाता है, एक बार लिखा जाता है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया, यहाँ बीच में लिख देना, मैं किनारे लिख दिया, साइड में लिख दिया, लिख दिया। ऊपर जो प्लस रहेगा प्लस कर दो, माइनस रहेगा तो माइनस कर दो, तो प्लस माइनस जो भी था कर दिया। उसके बाद साइन स्क्वायर था और यहाँ पे टू साइन स्क्वायर था, यानी साइन स्क्वायर मतलब साइन एक बार है, वहाँ पे साइन दो बार है, दो में से एक बार निकाला तो कितने बार बचा, एक बार बचा। और वहाँ पे माइनस क्यों लगाया हूँ, क्योंकि साइन बिगर नंबर का आता है, यहाँ पे दो बिगर नंबर है, इसलिए वहाँ पे साइन माइनस का लगा हुआ है। क्लियर। फिर उसके बाद वन माइनस साइन स्क्वायर किसके बराबर होता है, one minus sine square cos theta के बराबर होता है, कॉस के बराबर होता है। तो यहाँ पे कॉस बन गया और नीचे पहले से कॉस था, कॉस कॉस कट हो गया और तुम्हारा फाइनली आंसर आ गया। समझ में आया कैसे करना है। इसके बाद आपका फाइनल जो है क्वेश्चन रहेगा लास्ट वाला, वो करते हैं, स्क्रीनशॉट ले लो आप। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान दो। तो इसको आपको स्टार्ट करना है। तो इसको कैसे स्टार्ट करोगे, देखो इस टाइप का क्वेश्चन जब भी पूछेगा, इस पैटर्न पे क्वेश्चन पूछता है, अगर बाहर से भी पूछा इस पैटर्न पे पूछेगा तो क्या करो, आप एक फॉर्मूला ले लो, आइडेंटिटीज वाला फॉर्मूला। देखो यहाँ पे टेन था, है ना, टेन और सेक वाला, तो आपको क्या लेना, टेन और सेक लेना है। कौन सा फॉर्मूला लेना है आइडेंटिटीज का, टेन वाला लेने का। टेन अगर दिया रहेगा तो टेन वाला लो। अगर यहाँ पे कॉसेक और सेक दिया रहता, कॉसेक दिया रहता और कॉट दिया रहता तो कॉसेक और कॉट वाला लेते हैं। इस तरह साइन और कॉस का यूज रहता तो फिर हम लोग क्या करते हैं, साइन और कॉस वाला फॉर्मूला, ये वाला फर्स्ट वाला यूज करते हैं। अभी टेन और सेक वाला दिया तो टेन सेक इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो मैं लिखता हूं, मैं we know that करके लिख देंगे। तो ये देखो फॉर्मूला क्या हमारा, हमको मालूम है tan square theta plus one किसके बराबर होता है भाई, सेक स्क्वायर थीटा इसके बराबर होता है। अगर मैं बच्चों वन को इधर लेके चले जाऊं तो क्या बन जाएगा, ये हो जाएगा आपका sec square theta minus one. ये क्लियर हो गया। अब टेन, ये देखो ये फॉर्मूला है, ये क्या बन रहा है आपका, अगर मैं बोलूं ये है ए स्क्वायर, इसको भी पावर लगा दो तो क्या बना, A square minus B square. और हमको मालूम है, हमने बार बार देखा A square minus B square किसके बराबर होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी के बराबर होता है। क्लियर। तो अगर इसको ए मान लूं, इसको बी मान लूं, तो कैसे लिख सकते हैं हम लोग इसको, बताओ। इसको ए मान लिया, इसको बी मान लिया, तो फिर कैसे लिख सकते हैं, तो आप बोलोगे इसको लिख सकते हैं sec theta plus one sec theta minus one. समझ में आया कैसे करना है। अब टेन स्क्वायर थीटा का मतलब टेन कितनी बार है, स्क्वायर का मतलब वो कितनी बार है, दो बार है, पावर थ्री रहता है मतलब तीन बार रहता, पावर टू है मतलब दो बार है।
क्लियर। अब क्या करो इसके बाद, टेन को ऐसा ले लो आप, अब यहाँ से माइनस वाला इधर ले लो, प्लस वाला चाहो तो इधर ले लो। तो हमने प्लस वाला इधर ले लिया, माइनस वाला इधर ले लिया। तो माइनस वाला इधर ले लोगे तो सेक थीटा हो जाएगा माइनस वन, और यहाँ पे बच्चों क्या हो जाएगा सेक थीटा प्लस वन। यहाँ टेन था, इधर का टेन इधर शिफ्ट कर दो, ये हो गया आपका टेन थीटा। बात समझ में आया कैसे करना है? हमने क्या किया, यहाँ से जो टेन था इस टेन का प्लेस चेंज कर दिया और इसको कहाँ लेके आया, नीचे की तरफ लाया, और यहाँ से जो सेक था इसका प्लेस चेंज कर दिया और इसको कहाँ लाया, यहाँ पे लाया, और टेन को कहाँ लाया, यहाँ लाया। इतना क्लियर हो गया। अब इसके बाद हम लोग इस्तेमाल करेंगे equal ratio theorem, by theorem on equal ratio. उसको पहले समझना कि by theorem of equal ratio क्या होता है। बहुत आसान मेथड है। अगर मैं बोलता हूँ बच्चों A upon B C upon D, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ए अपॉन बी बराबर है किसके, सी अपॉन डी के। इसको अलग तरीके से अगर मैं देखूँ तो मैं इसको ऐसा बोल सकता हूँ, मेरा टू अपॉन थ्री बराबर है फोर अपॉन सिक्स के। आप बोलोगे सर कैसे बराबर है? देखो अगर मैं फोर और सिक्स को डिवाइड कर देता हूँ टू से, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, तो बराबर हो जा रहे हैं। यानी उसका शॉर्ट फॉर्म, जो फ्रैक्शन का सबसे शॉर्ट फॉर्म रहेगा वो आपस में बराबर होंगे। उसमें इक्वल रेशियो थ्योरम क्या बोलता है? इक्वल रेशियो थ्योरम ये बोलता है कि अगर दो फ्रैक्शन बराबर है तो उनको जब एडिशन करोगे, उनका जब एडिशन करोगे तो एडिशन के बाद जो फ्रैक्शन आएगा वो भी आपस में बराबर होगा। यानी कुछ इस तरह से समझो, अगर यहाँ पे फोर अपॉन सिक्स था, यहाँ पे टू अपॉन थ्री था, तो अगर मैं दोनों को प्लस कर देता हूँ, है ना, यानी मैंने क्या बोला, ये जो मेरा पार्ट था बच्चों ए अपॉन बी कितना था, टू अपॉन थ्री था, और सी अपॉन डी कितना था, फोर अपॉन सिक्स था, ठीक है। ए अपॉन बी कितना था, टू अपॉन थ्री था, और इसके जगह पे ये था। यानी कि अगर मैं ऐड कर देता हूँ ए प्लस सी और बी प्लस डी कर देता हूँ तो ये भी किसके बराबर होगा, इन दोनों के बराबर होगा। किसके बराबर होगा, इन दोनों के बराबर होगा। यानी चार और दो को प्लस कर दो छह, नीचे छह और तीन को प्लस कर दो नौ। शॉर्ट करके देखो क्या टू बाई थ्री आ रहा है क्या, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन आ रहा है। यानी इसका भी फ्रैक्शन करने के बाद, शॉर्ट करने के बाद टू बाई थ्री आ रहा है। तो हमको क्या समझ में आया कि अगर दो रेशो इक्वल है तो उनका एडिशन करने के बाद जो फाइनली नया रेशो आता है वो भी क्या होता है, वो इक्वल होता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, थ्योरम ऑन इक्वल रेशो बोलते हैं, ठीक है। तो इसी का यूज हम लोग यहाँ पे करेंगे। अभी हम लोग क्या करते हैं, थ्योरम ऑन इक्वल रेशो में मैंने क्या बोला कि A upon B is equal to C upon D. तो थ्योरम ऑन इक्वल रेशो में क्या करते हैं, दोनों को क्या कर देते हैं हम लोग, प्लस कर देते, ऊपर का ऊपर प्लस, नीचे का नीचे प्लस, ठीक है। बस यहाँ पे भी करोगे, बस रीजन क्या लिखना है, by theorem on equal ratio लिखना है। तो यहाँ ऊपर लिख दो by theorem on equal ratio.
ये लिखने के बाद फौरन ऊपर वाला पार्ट प्लस कर दो, तो ऊपर क्या था tan theta plus sec theta plus one, ठीक है, और नीचे जो था आपका आ गया सेक थीटा और टेन थीटा था, तो पहले टेन थीटा लिख दो आप, tan theta sec theta minus one आ गया। तो फाइनली अपने को यही चाहिए था तो मिल गया। तो बस इसके आगे लिख दो हैंस प्रूफ्ड, जो चाहिए था अपने को मिल गया, है ना, तो लिख दो हैंस प्रूफ्ड। बस इतना ही आपको करना था, है ना, सेम बन गया, वैसे ही बनाना था, ठीक है। ये पार्ट आपको मिला था, देखो ये पार्ट सेम था, अगर मैं देखूं तो ये पार्ट यहाँ पे आ गया था। अब इसके हेल्प से डायरेक्ट हमने ये ला दिया, तो समझ में आया, यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री आपका ख़त्म हो गया, ठीक है। फाइनली पूरा मैंने कंप्लीट कर दिया। अब आपको बस ये बताना है कमेंट करके वीडियो कैसा लगा, और आपको नेक्स्ट वीडियो जो है वन शॉट लेक्चर किसके ऊपर चाहिए, किस टॉपिक पे चाहिए, है ना, वो आपको बताना है। सैम्पल पेपर अगर चाहिए तो वो भी बताइए कमेंट्स करके, है ना। दूसरी जो चीज़ है ये कि आपको वो बच्चे जिनको क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 5 जो बाहर के क्वेश्चन आ रहे हैं, क्या मैं उस पर वीडियो बनाऊं? अगर आपको लगता है उस पर वीडियो बनाना चाहिए तो भी कमेंट्स करिए, है ना। आपके सजेशन हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप सजेस्ट करोगे, बताओगे सर ये चीज़ें हैं, ये चीज़ें हमें नहीं समझ में आ रहा है, ये, ये प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, तो हम लोग कोशिश करेंगे उसको सॉल्व करने की, ठीक है। तो अगला वीडियो उसके ऊपर रहेगा। तो फिर से मैं आपको बताता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और लोगों को बताएं, और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक।